क्या मुझे सुनाई का टेस्ट ज़रूरी है? यस दोस्तों, ये बहुत सारा कॉमन क्वेश्चन है कि क्या मेरे को जो है रूटीन कान के सुनाई की जांच करानी चाहिए। Myself doctor Sunil Tanwar, consultant E N T and rhinoplasty nose surgeon, Jaipur Doorbeen hospital. दोस्तों ये कॉमन क्वेश्चन है कि क्या मुझे हियरिंग टेस्ट कराना चाहिए, तो बात करते हैं बेसिकली कि क्या वो टेस्ट है और क्या मुझे कराना चाहिए। दोस्तों हियरिंग जो है हमारा जो है एक गॉड ने जो दोनों कान के अंदर जो हमारा वर्क बनाया है कि जस्ट टू प्रोवाइड हियरिंग, सुनाई देना, और दूसरा हमारी बॉडी का बैलेंस बनाना। ये दोनों चीज़ें हमें अच्छे से होनी चाहिए, नहीं तो हमारा जो है वो बैलेंस नहीं बनेगा या हमारा डिक्रीज हियरिंग होगा तो हमें बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है डे टू डे एक्टिविटी में। सो, अगर हम बात करते हैं तो दोस्तों there are certain indications ideally जब हमें हियरिंग टेस्ट कराना चाहिए, जब तो हमें कराना ही होता है। अगर हमारे कान के अंदर जो है वो हमारे कान के अंदर बहुत साल से मवाद आ रही है, हमारे कान के अंदर जो है वो रिंगिंग साउंड्स आ रही हैं, सुनाई का अंदर बेसिकली क्या है कि आवाज़ सही सही इस टाइप की आवाज़ आ रही है। आ, बहुत बार क्या होता है कि हमारे कान के अंदर जैसे फ़्लाइट जर्नी के बाद के अंदर जो है ear ब्लॉक हो जाते हैं, ear के अंदर पॉपिंग सेंसेशन होते हैं। तो ये तो क्लियर कट कुछ इंडिकेशन होते हैं जब हमें सुनाई का जो है वो टेस्ट मैंडेटरी होता है, जिससे हमें ये हमें पता लग सकता है कि हमारा जो कान है उसके अंदर जो है हमें जो सुनाई कम दे रहा है वो हमारा कंडक्टिव लॉस है या न्यूरल लॉस है। क्योंकि जो सुनाई का लॉस है वो दो तरीके से हो सकता है, मतलब कि जो हमारी साउंड कंडक्शन है उस सिस्टम में गड़बड़ है या कंडक्शन के बाद जो नर्व हमारे को ब्रेन तक लेके जा रही है उसमें दिक्कत है। सो, उस टाइम पे हमें ऑडियोमेट्री टेस्ट की ज़रूरत होती है। अब बात करते हैं दूसरों दोस्तों, कई बार हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है फिर भी हमें कराना चाहिए। तो अगर हम पैंतालीस के आसपास हैं और या हमारे कोई थायराइड की समस्या भी चल रही है या थायराइड की लंबे समय से गोली ले रहे हैं या हमें कोई जो है वो हम डायलिसिस भी करा रहे हैं या हमें कोई कैंसर कीमोथेरेपी चल रही है, यस दोस्तों जब भी आप अपने एक ऑडियोमेट्री टेस्ट कराना चाहिए। सो उस ऑडियोमेट्री टेस्ट के माध्यम से हमें हमारे हियरिंग थ्रेशोल्ड का पता रहता है कि जो दवा हम जो ले रहे हैं उससे हमारा कान डैमेज तो नहीं हो रहा है। और अगर जैसे दोस्तों आपने हियरिंग टेस्ट कराया, हमें लग रहा है कि ये ड्रग इंड्यूस्ड लॉस है, तो हम दोस्तों उसको बचा सकते हैं हमारा साल्ट चेंज करके है या डॉक्टर की सलाह से। तीसरा एक इम्पोर्टेंट चीज़ दोस्तों, नॉइज इंड्यूस्ड हियरिंग लॉस भी होता है कि जैसे आज कोई ऐसी फैक्ट्री में वर्क कर रहे हो जहाँ पे टक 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 टक, आइडियली क्या है अगर अस्सी डेसिबल से ऊपर जो है अगर साउंड्स है तो वहाँ पे भी आपको क्या है कि टाइम टू टाइम क्या है कि जो हियरिंग टेस्ट कराना चाहिए। आइडियली तो गवर्नमेंट ने एक लॉ बना रखा है कि जहाँ पे इस डेसिबल से ज़्यादा उन उन वर्कर्स का एक हियरिंग टेस्ट समय समय पे होना चाहिए, बट अगर वो पॉसिबल नहीं है, वो नहीं करा रहे, तो आपकी जागरूकता खुद की है कि आपको जाके अपना हियरिंग टेस्ट कराना चाहिए, जिससे आपको ये असेसमेंट हो कि मेरा ear का जो है हियरिंग का सिस्टम है वो इस लेवल पे चल रहा है। पहली बात।
अब दोस्तों हियरिंग टेस्ट होता क्या है? एक सिंपल एक ऑडियोग्राम होता है, एक मशीन होती है जिसके अंदर से आपको क्या है कि आ, वो दोनों तरफ आपके ear में उसका जो है वो इलेक्ट्रोड लगा दिया जाता है। आपसे उसमें पूछा जाता है आवाज़ आ रही है नहीं आ रही है, जहाँ नहीं आ रही है फिंगर उठाना नहीं है। This is a so simple test, क्योंकि बहुत सारे लोगों को डर लगता है नहीं नहीं मेरे को तो पता नहीं क्या हो जाएगा। सो हियरिंग टेस्ट जो ये ऑडियोमेट्री है, एंड उस ऑडियोमेट्री की जो रिपोर्ट आती है, जो पेपर पे जो ग्राफ आता है, वो दोनों ear का ग्राफ होता है जिसको हम ऑडियोग्राम बोलते हैं। अब उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, वो ऑडियोग्राम दोस्तों हमारे को ये भी बता देता है कि इस जो ये सुनाई का जो लॉस है वो क्योरेबल है या नॉन क्योरेबल है। यहाँ दोस्तों यस, उससे हमें ये पता लग जाता है। कई बार क्या होता है कि कान की हड्डी के अंदर जो है हड्डी गली हुई है, परफोरेशन है पर्दे में, तो ये सब चीज़ें क्योरेबल है काफ़ी हद तक। बट हमारा सिस्टम ठीक है, हमारी नर्व वीक है, तो उसमें क्या है कि ये क्योरेबल नहीं होता है। अगर एक्यूट प्रॉब्लम है, सडन हियरिंग का लॉस हुआ है, तो कुछ स्टीरॉयड की मेडिकेशन देके उसको रिकवर किया जा सकता है। तो इसलिए दोस्तों ये जो हियरिंग टेस्ट है वो इम्पोर्टेंट है। और एक और इम्पोर्टेंट बात है कि हियरिंग टेस्ट कराने के बाद जो आपकी रिपोर्ट है उसको आपको as a soft copy hard copy आपको अपने संभाल के रखनी चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर हम छः महीने बाद, साल भर बाद फिर करा रहे हैं, so we compare the things कि पहले मेरी इतनी थी, अब मेरी इतनी है, पहले कांस्टेंट है या नहीं है या डाउन हो रही है। So this is the value of the audiogram, यानी जो ऑडियोमेट्री टेस्ट। दिमाग में सवाल आता है कि ये कहीं बहुत ज़्यादा महंगा तो नहीं है? नहीं दोस्तों, इसका जो कॉस्ट है ऑडियोमेट्री का वो करीब पाँच सौ से आठ सौ रुपये, अमूमन मैक्सिमम वन थाउजेंड रुपये ये जो है इसकी कॉस्ट होती है, एंड ये इजीली अवेलेबल है। बट यस, आप जहाँ पे ऑडियोमेट्री टेस्ट कराते हैं वो आपका एक साउंड प्रूफ रूम में होना चाहिए। जो ऑडियोमेट्री टेस्ट बाहर फील्ड में होता है दोस्तों वो इतना उपयोगी नहीं होता, इसलिए आपको जहाँ पे एग्जैक्ट साउंड प्रूफ रूम है वहीं पे ये ऑडियोमेट्री टेस्ट होना चाहिए, जिससे हमें एग्जैक्ट हमारे ear का पता लग सके। सो देखा आपने कितना इम्पोर्टेंट है ऑडियोमेट्री टेस्ट हमारी हियरिंग का एनालिसिस करने के लिए। So I think really this information is useful for you. You can go for share this information to your family and friends and colleagues. दोस्तों इसमें एक चीज़ और जो मैं लास्ट में बताना चाहूँगा कि जैसे हम हियरिंग एड्स लगाते हैं उसमें भी क्या है, हमारी जो ऑडियोमेट्री टेस्ट है उसकी वैल्यू है, जिससे हमें यह असेस हो पाता है कि मेरे को कौन सी हियरिंग एड की ज़रूरत होती है, कि हियरिंग एड की कितने पावर की ज़रूरत है, वो आ, कौन सा हियरिंग एड हमें चाहिएगा या दोनों हियरिंग एड के लिए दोनों कान के अंदर लगाना ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें हमारे को इससे पता लग पाती हैं। सो रियली अगर you have any questions regarding more of this audiometry, you just go for my YouTube page and definitely will reply for that. Thank you.